नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। मित्रों और साथियों, जब हम सदगुरु के दिए ज्ञान से प्रेम करेंगे ना, तो वो ज्ञान आपको उस असली शांति तक पहुंचा देगा। और ज्ञान से प्रेम का मतलब है ज्ञान का अनुभव, ज्ञान की साधना, ज्ञान को अपने जीवन में उतरने देना। यह है सदगुरु के ज्ञान से प्रेम या सदगुरु से प्रेम। यदि वास्तव में हम हमारा संबंध गुरु महाराज जी के प्रेम से, निश्चल प्रेम से है, उस ज्ञान से है, तो वो हमें असली शांति तक पहुंचाएगा। और ऐसी शांति जिसे हमेशा हम ढूंढ रहे हैं। और जब गुरु महाराज जी से ज्ञान को हम स्वीकार करेंगे, ज्ञान को भीतर में पहुंचेंगे, ज्ञान को उतर जाने दे और ज्ञान का अनुभव करेंगे, अभ्यास करेंगे, तो हम उस संतुलन के पास आ जाएंगे, तो अपने भीतर में प्रकट होगा, अनुभव करेंगे उस शाश्वत सत्य का जो परमात्मा के आशीर्वाद रूप से हमें मिला हुआ है। कब? जब इस ज्ञान का अनुभव करेंगे और जिसने अनुभव दिया है उसके प्रति निश्चल प्रेम करेंगे, तभी यह संभव है। नमो नारायण। प्रिय मित्रों, साथियों और दर्शकों, पुनः हाजिर हूं 8 September 2021 का राशिफल लेकर। मित्रों और साथियों, ये जो राशिफल है ये आपकी नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आज के राशिफल में बहुत सी बातें लेकर आया हूं। एक, बारह के बारह राशियों के लिए उपाय लेकर आया हूं। दूसरा, बारह राशियों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा और क्या सावधानी है बरते और क्या करे और क्या नहीं करे, दिव्य प्रयोग लेकर आया हूं। अभिजीत मुहूर्त का समय, शुभ अमृत लाभ चौकड़े का समय, राहु काल का समय, ये सारी चर्चा मैं करूंगा और साथ साथ में नुस्खे भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले aaj ka panchang, भाद्रपद शुक्ल पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2078, भाद्रपद मास की 23 प्रविष्टि, शक संवत 1943, भाद्रपद 17, तदनुसार बुधवार 8 September 2021, सूर्योदयकालीन तिथि द्वितीया है और तिथि का समाप्ति काल 9 September 2021 प्रातः दो बजकर तैंतीस मिनट पर है। सूर्योदयकालीन योग शुभ योग और योग की समाप्ति काल ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट है शाम को। अगला योग शुक्ल प्रारंभ होगा। सूर्योदयकालीन करण बालव करण है और करण का समाप्ति काल है तीन बजकर सैंतीस मिनट शाम को। अगला जो करण होगा वो कौलव होगा। सूर्य उदयकालीन नक्षत्र है उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र और नक्षत्र का समाप्ति काल है शाम या दोपहर तीन बजकर छप्पन मिनट, लगभग चार बजे के आसपास शाम। और उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र का स्वामी सूर्य और आज चंद्रमा कन्या राशि में है तो मित्र राशि में है। आज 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 चंद्रमा अपनी मित्र राशि में गोचर कर रहा है, भ्रमण कर रहा है।
आज का जो अभिजीत मुहूर्त है प्रातः ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चवालीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। इस अवधि में आज के दिन शुभ कार्य करना सबसे उत्तम मुहूर्त कहलाए। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में हमें लंबे समय तक, चिरकाल तक लाभ मिले, सफलता मिले या हम लाभ लेना चाहते हैं तो अभिजीत मुहूर्त में कार्य करना चाहिए। देवता भी इस मुहूर्त को स्वीकार करते हैं और भगवान श्री हरि विष्णु को यह मुहूर्त बहुत पसंद है। आज का अमृत का चौगड़िया प्रातः सात बजकर सैंतीस मिनट से लेकर प्रातः नौ बजकर ग्यारह मिनट तक है। शुभ का चौगड़िया दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर उन्नीस मिनट तक है। लाभ का चौकड़िया शाम पांच बजकर पांच बजे शुरू होगा और शाम छह बजकर चौंतीस मिनट तक है। यह है अमृत, शुभ और लाभ का चौकड़िया। और आज का जो राहु काल है वो दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक। और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। सलाह मेरी मर्जी आपकी है। बात करते हैं यात्रा की। दक्षिण दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत धनिया चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो यात्रा में कष्ट कम आए। मित्रों और साथियों, समय बदल गया, परिस्थितियां बदल गई और साधन बदल गए। आप किसी भी दिशा में आप यात्रा करें, लेकिन जब आप घर से बाहर निकले तो सात कदम दक्षिण दिशा की ओर चलें। तत्पश्चात कुल देवता, इष्ट देवता और पितृ देवता का ध्यान करें। मंगलमय यात्रा की कामना करते हुए राइट टर्न लें, सीधे हाथ की तरफ घूम करके जिस दिशा में भी जाना है जाइए, यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। आ, आज 8 September 2021 है और आज सर्वार्थ सिद्धि योग है। शुभ कार्यों के लिए इस योग को बड़ा शुभ माना गया है और यह योग शाम तीन बजकर छप्पन मिनट से प्रारंभ हो रहा है और शाम तक है। अच्छा योग है, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। इस दिन आप नामकरण कर सकते हैं और नामकरण के लिए भी समय अच्छा माना गया है। तो आज का दिन बड़ा शुभ है, आप इसको लाभ में ले सकते हैं। और प्रातःकालीन लगन है, सिंह लगन है, लगन में सूर्य है। आज कन्या राशि में तीन ग्रह है, चंद्रमा, मंगल और बुध। वक्री बृहस्पति कुंभ राशि में, शुक्र तुला राशि में, वक्री बृहस्पति स्व राशि मकर में और राहु वृषभ राशि और केतु वृश्चिक राशि में। यह है ग्रहों का संचरण, यह है ग्रहों का भ्रमण, यह है आज का गोचर। इस गोचर के आधार पर मैं आपका राशिफल लेकर आया हूं और मैं आपके लिए उपाय लेकर आया हूं। क्या करें और क्या नहीं करें ये लेकर आया हूं, उस पर चर्चा करूं। उससे पहले थोड़ी सी ज्योतिष की चीजें मैं आपसे शेयर कर रहा हूं और इसको आप समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि जब मैं बात करता हूं लगन है, दूसरा भाव, तो लोग मुझसे पूछते हैं साहब इसमें क्या देखा जाता है। तो जो ये जो खाना है ना, ये जो आप जन्म कुंडली देख रहे हैं, ये जो खाना है जन्म कुंडली के, ये बारह खाना है। और जो पहला चतुर्भुज, इन खानों में जो पहला चतुर्भुज है इसे लगन कहते हैं। इसके पास वाला है इसे दूसरा भाव कहते हैं और ये वाणी का भाव। तीसरा है ये दूसरे के पास वाला, फिर ये चौथा और ये पांचवा। आज पांच भाव की मैं चर्चा करूंगा। अब आप अपनी जन्म कुंडली निकाल दीजिए, जो खाने बने हैं, मैंने फिर कहा कि इन खानों को आप गिन लीजिए, टोटल बारह खाना है।
और इसमें जो नंबर लिखे हुए हैं, एक नंबर जो है वो मेष राशि है, दो नंबर वृषभ राशि है, तीन नंबर मिथुन है, चार कर्क है, पांच सिंह है, छह कन्या, सात तुला, आठ वृश्चिक, नौ धनु, दस मकर, ग्यारह कुंभ और बारह मीन। ये बारह राशियां, ये बारह खाना है। तो जो पहला खाना है लगन का खाना है, और लगन जन्म कुंडली का पहला केंद्र भी होता है। और लगन यानी आपका व्यक्तित्व, आपका रूप, रंग, शारीरिक बनावट, कद काठी, आत्मविश्वास, मानसिकता, अहंकार, आपके बात करने का तरीका, ओवरऑल जितने भी आपसे संबंधित बातें हैं वो लगन में देखी जाती है। निकालिए अपनी जन्म कुंडली, धीरे धीरे बहुत कुछ बता दूंगा भाई यदि आप जानना चाहते हैं। और पहले खाने की जो पास वाला खाना है ये दूसरा खाना है, जिसे दूसरा भाव कहते हैं, धन का भाव कहते हैं। धन संबंधी विचार यहां किया जाता है, बैंक बैलेंस यहां देखा जाता है। ये दूसरा भाव है भाई। आपकी वाणी, आपका कुटुंब, आपका स्वाद, आपकी दाईं आंख के बारे में कोई विचार करना होगा तो दूसरे भाव में करेंगे, नमूना रहे। और दूसरे भाव के बराबर वाला जो है वो तीसरा भाव है, जिसे पराक्रम का भाव कहते हैं। आपका साहस, आपका प्रारंभ, पराक्रम यहां देखा जाता है। छोटे भाई बहनों के संबंध में जानकारी लेनी तो यहां देख, दूरसंचार यहां देखा जाएगा, यातायात यहां जाएगा देखा जाएगा। अब आता है चौथा भाव, जिसे सुख का भाव कहते हैं। ये चौथा भाव लगन केंद्र, और ये चौथा भाव भी केंद्र माना जाता है। जो चार केंद्र है उसमें से दूसरा केंद्र चौथा भाव है। जीवन के सभी सुखों का विचार चौथे भाव में किया जाता है, क्योंकि ये सुख भाव है। भूमि, भवन, जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी, सुख समृद्धि, माता का सुख, वाहन का सुख, सभी तरह का सुख इस भाव में विचार किए जाते हैं। नारायण बात करते हैं पंचम भाव। पंचम भाव तीन त्रिकोण है, लग्न, पंचम और नवम। ये पंचम भाव है, इसे त्रिकोण भी कहते हैं। जन्मकुंड में तीन त्रिकोण, ये दूसरा त्रिकोण है और ये बड़ा शुभ माना जाता है। पुण्य जितने भी है वो पंचम भाव में देखा जाता है। चौथे भाव में मैंने आपको बताया नहीं, चौथे भाव में प्रारंभिक शिक्षा देखी जाती है, या यूं भी कह सकते हो प्रारंभिक शिक्षा से ऊपर, क्योंकि दूसरे भाव में प्रारंभिक शिक्षा देखी जाती है और चौथे भाव में माध्यमिक शिक्षा मतलब बारहवीं तक की शिक्षा उसमें देखी जाती है, दसवीं तक की शिक्षा उसमें देखी जाती है, और पंचम भाव में उच्च शिक्षा यानी ग्रेजुएशन देखा जाता है। और पंचम से पंचम रिसर्च की कोई बात है, उससे आगे की शिक्षा है वो नवम भाव, और किसी चीज में विशेष रिसर्च करना हो तो अष्टम भाव में देखा जाता है। इसमें चर्चा मैं बाद में करूंगा। तो पंचम भाव है, पंचम भाव में उच्च शिक्षा देखी जाती है, व्यक्तिगत जीवन देखा जाता है, संतान के बारे में विचार किया जाता है, पाचन क्षमता का विचार यही किया जाता है, पेट का स्थान यही है, आपकी रुचि, कलात्मकता यही देखी जाती है, और आपका पुण्य भी यही देखा जाता है। तो ये पांच भाव थे। कल मैं पांच भाव और चर्चा करूंगा, और जब मुझे मौका मिले तो धीरे धीरे ये सूत्र आपके सामने लेके आ रहा हूं। आशा करता हूं कि कहीं आपके काम आए। अब मैं बात उनकी करूंगा जिनका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह है। आठ September आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। आठ September आपका जन्मदिन, तो आपका मूलांक आठ हुआ, और आला आठ जो मूलांक है।
उसका जो आधिपत्य ग्रह है, जो शासन ग्रह है, वो देवाधिदेव शनिदेव है। आठ के अंक में लीडरशिप का गुण होता है। आप गंभीर हैं, मेहनती है, अनुशासित है। आपको एक अच्छा और लोकप्रिय लीडर बनाता है। आप बहुत परिपक्व हैं, गंभीर प्रकृति के व्यक्ति। आपको चीजों को मैनेज करना, व्यवस्थित करना में कुशलता प्रभु ने हासिल दी है। आप अपने अथक परिश्रम और लगन से अपने कार्य में सफल होते हैं। दूसरों के स्वभाव को आप बहुत आसानी से परख लेते हैं। आप प्राय कम बोलते हैं, यानी आप अंतर्मुखी व्यक्ति हैं। हाँ, एक बहुत जरूरी बात है जो आपसे कहना, कभी-कभी जो ताना कसने की आदत है ना, ये आपको परेशानी में डाल सकती है। हर चीज को डंक मारने की जो आदत है, ये आपको नुकसान दे सकती है, इससे आपको बचना चाहिए। बहुत अच्छे इंसान हैं आप, बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा डंक मार देते हैं जो आपने सब कुछ किया ना, वो सब जीरो कर देते। इस पे थोड़ा सा अंकुश लगाना चाहिए। आर्थिक स्थिति की बात करूं तो आप में धन संग्रह करने की अच्छी प्रवृत्ति होती। आप व्यर्थ के कामों में पैसा नहीं खर्च करें, बहुत सोच समझ कर आवश्यकता अनुसार पैसा खर्च करें। इस कारण आप धीरे धीरे पूंजी निवेश कर लेते हैं और एक अच्छा खासा धन भी इकट्ठा कर लेते हैं। तो ये आपका गुण है। अब आप कहेंगे daati maharaj भगवान शनि को खुश कैसे करें, तो माता पिता की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्र प्रेम और हर रोज हर रोज भगवान शनिदेव के नाम से पीपल के वृक्ष में और अपने घर में सरसों का तेल का दीपक जरूर जले। दीपक जो जलाना होगा या तो सूर्य उदय से ठीक पहले या फिर सूर्यास्त से ठीक बाद दीपक जलाएगा, बहुत लाभ देगा। शनिवार को देवाधिदेव शनिदेव के दर्शन करना, चरण स्पर्श करना, तेलाभिषेक करना और गरीब और निर्धन लोगों को भोजन करना, वस्त्रों का दान देना, देवाधिदेव शनिदेव इससे प्रसन्न होते हैं। लेकिन सबसे उत्तम उपाय है माँ बाप की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्र प्रेम और ओम शाम शनिश्चराय नमो नारायण। और बात करते हैं आपके राशिफल की, पुनः याद दिलाता हूं, ये राशिफल चंद्र राशि यानी नाम राशि पर आधारित है। और अब बात करते हैं बारह के बारह राशियों की। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। आज चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में छठे भाव से गोचर कर रहा है और गोचर पूर्ण सफलता और लाभ का संकेत दे रहा है। कारोबार संबंधी विशेष प्रस्ताव प्राप्त होंगे, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, नए लोगों से संबंध बनेंगे, शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, मन में साहस और उत्साह बना रहेगा। अनावश्यक जो शारीरिक संबंधी समस्या है, स्वास्थ्य संबंधी समस्या है, उससे छुटकारा मिलेगा। कर्जे में राहत आएगी। शत्रु चाहकर भी आपको नुकसान नहीं कर सकता। कोर्ट कचहरी के मसले में सफलता मिलेगी। और गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि आज धन आएगा। आप विद्यार्थी हैं तो आपके प्रयास आपको लाभ दिलाएंगे, शिक्षा में रुचि बढ़ेगी, एजुकेशन में कुछ करने का मौका मिलेगा और एजुकेशन को लेकर परिवार का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होगा। क्या करें, अपने पारिवारिक जीवन को थोड़ा सा संतुलित बनाएं। क्या ना करें, अपनों का अनादर नहीं करें। क्या उपाय करें मेष राशि वालों, आज हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध चमेली का तेल, चमेली का तेल का दीपक जलाना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों, चंद्रमा पंचम भाव से गोचर कर रहा है और गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि संयम और धैर्य से काम करना पड़ेगा, अपनों की सुननी पड़ेगी और समय आने पर बोलना भी पड़ेगा। कार्य सफलता के लिए भागदौड़ की आवश्यकता है। गुजारा धन की प्राप्ति तो होगी, लेकिन दूसरों की झमेलों से दूर रहना बहुत जरूरी है। धुन ने धुन अपनी धुन, पराई धुन में पाप न पुण्य। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि अपने काम से मतलब रखें, बिना सोचे समय किसी की मध्यस्थता नहीं करें। आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, परिवार साथ खड़ा रहेगा। लेकिन इसके बावजूद भी एक बहुत जरूरी बात है आज आपके लिए, और वो ये है कि कोई कानूनी मसला है तो आप गवाह मत बने। किसी किसी दूसरे के कानूनी मसले में गवाह बनना आपको नुकसान होगा। खान पान के प्रति थोड़ा सा संयमित रहे और विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे अवसर मिलेंगे और सफलता भी मिलेगी। क्या करें? अपने कर्तव्य का पालन करें। क्या ना करें? जोखिम के काम के हाथ नहीं डालें। क्या उपाय करें? वृषभ राशि वालों, आज आज के दिन भगवान शिव के मंदिर में पंचमुखी पंचमुखी दीपक जलाए, पांच बाती वाला दीपक जलाए और बाती रुई की होनी चाहिए, शुद्ध गाय का घी हो। भगवान शिव के मंदिर में जाकर इसको जलाए और उसमें पांच दाने या सात दाने चावल ले लीजिए। इक्कीस बार या सत्ताईस बार ओम नमः शिवाय का जाप करिए, अपने ऊपर से सात बार उतारिए और दीपक में वो दाने डाल देना, कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, सितारों की चाल अनुकूलता का संकेत नहीं दे रही है भाई। आज चौथा चंद्रमा है और चौथा चंद्रमा, चौथे भाव का चंद्रमा सुख में कमी का संकेत दे रहा है। सुख और समृद्धि में कमी आएगी, रोजगार के साधन अटकेंगे। और आज के दिन भूमि, भवन, वाहन, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी में यदि पूंजी निवेश किया तो अनावश्यक कानूनी मसले और धन हानि की संभावना भी है। कार्य संबंधी बाधा उत्पन्न होगी, लेन देन के कार्य में रकम डूब सकती है। पारिवारिक जिम्मेदारियों के बढ़ने से मन में चिंता भी व्याप्त रहेगी। तो गोचर थोड़ा सा सावधानी का संकेत रहे। आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, सचेत रहना बहुत जरूरी। क्या करें? सारी समस्याओं का समाधान के लिए अपने विचारों को संतुलित रखिए, सोच समझकर निर्णय लीजिए और परिवार में एकता बनी रहे, बहुत जरूरी है। क्या ना करें? आज धन उधार न ले, न दे। क्या उपाय करें? मिथुन राशि वालों, आज मां भगवती के मंदिर में चौमुखा शुद्ध गाय के घी का दीपक जलाइए। चौमुखा घी, घी का दीपक जब भी हो रुई की बाती होनी चाहिए, इस बात का ध्यान। चारों बाती अलग अलग हो, चौमुखा दीपक जलाइए माँ के सामने। और यदि आपके मंदिर में भी माँ का श्री विग्रह है तो अपने मंदिर में भी चौमुखा घी का दीपक जलाइए। सात दाने मूंग का लीजिए।
और ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे सदा अनुसार इस मंत्र का 27 बार जाप करिए और ये मूंग के दाने सात अपने परिवार के ऊपर से सात बार उसार करके क्लॉकवाइज और आप दीपक में अर्पित कर लीजिए, बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों गणनाओं की बात करो, थोड़ा सा मुस्कुराइए नहीं। गोचर कह रहा है कि आज खुशी का दिन है, सफलता का दिन है, काम बनने के दिन है। आज व्यर्थ के मानसिक तनाव और शारीरिक तनाव से भी आपको छुटकारा मिलेगा और परिवार का सुख और सहयोग बना रहेगा। शुभ कार्य करने के परिणाम मिलेंगे, साथ और उत्साह बढ़ेगा, कलात्मक कार्य के रुझान बढ़ेगा। गोचर बड़ा शुभ है भाई, परेशानी से मुक्ति मिलेगी, नए संबंध बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी। और आप विद्यार्थी हैं तो आज शिक्षा की ओर आपका रुझान अच्छा रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा, मेहनत और परिश्रम का फल भी प्राप्त होगा। विद्यार्थियों के लिए लाभ और सफलता का दिन है। क्या करें, बहुत जरूरी है। जो आपके अपने हैं उनसे थोड़ा सा दिल से मेलजोल होना चाहिए, दिखावा नहीं, दिल से। क्या ना करें, वाणी और व्यवहार से अपनों को कष्ट नहीं पहुंचाए। क्या उपाय करें कर्क राशि वालों, आज ओम चंद्रमौलेश्वराय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए अपने घर में, अपने घर में चौमों का शुद्ध गाय के घी का दीपक जलाइए और ओम चंद्रमौलेश्वराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करिएगा, सारे कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। आर्थिक लाभ के लिए जो आप प्रयास कर रहे हैं उसमें सफलता मिलेगी, बस वाणी पर संयम रखें। आक्रामक स्वभाव नुकसान दे जाएगा, लेकिन यदि आपका विनम्र स्वभाव है, बात को सुनने की आदत है थोड़ी सी, क्योंकि आज कुछ बातें सुनने को मिलेगी और आपने उन बातों को सुन लिया तो आपसे बड़ा विजेता आज कोई नहीं हो। आज धार्मिक कार्य, आध्यात्मिक कार्य को झुका रहेगा और मित्रों के साथ खान पान और दावत का अवसर भी मिलेगा, धन मिलेगा, नौकरी में अनुकूलता आएगी, प्रशासनिक अफसरों का सहयोग मिलेगा और राजनीतिक क्षेत्र में अच्छी हलचल का संकेत भी नजर आ रहा है। लेकिन जुआ, सट्टा, लॉटरी इसमें धन लगाना नुकसान का संकेत दे रहा है, इस बात का भी ध्यान रखें। आप विद्यार्थी हैं तो गोचर शिक्षा के क्षेत्र में सावधानी का संकेत दे रहा है, लापरवाही नुकसान दे सकती है। क्या करें, रचनात्मक कार्य में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, रचनात्मक कार्य में ध्यान देना बहुत जरूरी। क्या ना करें, व्यर्थ की भागदौड़ और परिश्रम घर बैठे मोल नहीं ले। क्या उपाय करें सिंह राशि वालों, प्रातःकाल सूर्योदय के समय सूर्य को जल अर्पित करने के बाद शुद्ध गाय के घी का दीपक सूर्य को दिखाना बड़ा शुभ रहेगा। और ये दीपक सूर्य को दिखाने के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे रख देना। सारे कष्ट मिटेंगे। नमूना बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, मन प्रफुल्लित प्रसन्नचित। आज चारों ओर का वातावरण खुशियों से भरा रहेगा और सभी लोग आपके साथ खड़े रहेंगे और मनो आवश्यकताओं की पूर्ति और मन और अभिलाषाएं पूरी होगी। रुका हुआ कार्य बनेगा, कारोबार की स्थिति आपके लिए अनुकूल रहेगी, साझेदारी कार्य में विशेष लाभ प्राप्त होगा, दाम्पत्य सुख बढ़ेगा, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा और अपनों का साथ भी मिलेगा।
घूमने फिरने और मनोरंजन के अवसर अपनों के साथ रहेंगे। आप विद्यार्थी हैं तो गोचर इस बात का संकेत दे रहा है, उच्च शिक्षा में जो प्रयास है थोड़ी सी मेहनत करिए, सफलता मिल जाए। शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास की आवश्यकता है, लेकिन प्रयास का परिणाम अद्भुत रहेगा। विद्यार्थियों के लिए गोचर पूर्ण लाभ का संकेत दे रहा है। क्या करें आज? आज यदि व्यवसाय में, वाहन में, प्रॉपर्टी में पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो परिवार के साथ मिलकर कर सकते हैं, लेकिन सलाह के बाद। क्या ना करें, साझेदारी में मनमुटाव नहीं करें। क्या उपाय करें? कन्या राशि वालों, आज तुलसी मैया के आगे गाय के शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करिएगा, बड़ा लाभ मिलेगा आपको। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों, सितारों की चाल अनुकूलता का संकेत नहीं दे रही है। सितारे आज अनुकूल नहीं है, चंद्रमा बारहवें भाव में है, अनावश्यक खर्चे नजर आ रहे हैं, खर्चों पर काबू रखना पड़ेगा। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि आप प्रशासनिक अफसर हैं तो उच्च अधिकारियों के बारे में जरा ध्यान रखिएगा, उच्च अधिकारियों की वजह से आपको तकलीफ आ सकती। और आप राजनीति के क्षेत्र में हैं तो आज पवित्रता बहुत जरूरी, दामन पकड़ के रखना पड़ेगा पवित्रता का, अन्यथा परेशानी आ सकती। मर्यादाओं का पालन करना पड़ेगा, अन्यथा परेशानी आ सकती है। आज वाहन प्रयोग में सावधानी बरतना होगा, पारिवारिक संबंधों को लेकर सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि मनमुटाव की संभावना है, वाद विवाद उत्पन्न हो सकते हैं और आपको उससे नुकसान होगा। धन का अपव्यय बढ़ेगा और बनते हुए कार्य में बाधा आ सकती है आपकी कार्यशैली की वजह। इसलिए मौन रहिए, धैर्य और संयम से काम करिए, अपनों को साथ लेके चलिए और किसी भी बड़े काम में बुजुर्गों की सलाह बहुत जरूरी। विद्यार्थी और युवाओं के लिए गोचर सावधानी का संकेत दे रहा है। क्या करें, कानून के दायरे में रह के कार्य करें। क्या ना करें, अपनी सफलता के लिए झूठ और धोखे का सहारा नहीं लें। क्या उपाय करें तुला राशि वालों, माई को आज हरी चुनरी भेंट करिए या माई को आज मोगरे के पुष्पों की माला चढ़ाना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, समय अनुकूल है, सितारे पूर्ण लाभ का संकेत दे रहे हैं। भाई आज सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा ग्यारहवें भाव में गोचर कर रहा है, धन मिलेगा, यश मिलेगा, कीर्ति मिलेगी, रुके हुए काम बनेंगे, नौकरी में अनुकूलता आएगी, मनोनुकूल प्रमोशन, मनोनुकूल स्थान परिवर्तन की प्रबल संभावना है, क्योंकि सितारे लाभ और सफलता का संकेत देने। रुके हुए सरकारी और गैर सरकारी कार्य बनेंगे, शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, आर्थिक पक्ष सबल होगा, जमीन जायदाद प्रॉपर्टी खरीदने का मौका है आज। माता पिता का पूर्ण सहयोग है, आशीर्वाद भी रहेगा और बड़े आज हमेशा आपके साथ करें। विद्यार्थियों को शिक्षा संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, शिक्षा में आर्थिक परेशानी से छुटकारा मिलेगा, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, शिक्षा के क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी, पढ़ाई में मन लगेगा और दिन शिक्षा के हिसाब से अच्छा बीतेगा। क्या करें तो माता पिता की आज्ञा का पालन, क्या ना करें किसी को कटु वचन नहीं बोले। क्या उपाय करें वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन, आज के दिन आठ चुटकी सिंदूर हनुमान जी की श्री चरणों में अर्पित करिएगा, कष्ट मिट जाएंगे। नमन। बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों, दसम भाव का चंद्रमा है और दसम भाव का चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में है और सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का गोचर लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। कैरियर संबंधी मसले हल होंगे, कामकाज में सफलता मिलेगी, कामकाज के साधन उपलब्ध होंगे, आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी, कार्य क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी, स्व प्रयासों से आर्थिक लाभ बढ़ेगा, नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, स्वास्थ्य में सुधार होगा। और गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि आज कोई नया कार्य भी शुरू हो सकता है, कोई नई परियोजना शुरू हो सकती, कोई अच्छी कंपनियों का टेंडर मिल सकता है, ऑर्डर मिल सकता है, सरकारी कामों में सफलता मिल सकती है, पारिवारिक सुख अच्छा रहेगा, दाम्पत्य सुख में अनुकूलता आएगी, माता का पूर्ण आशीर्वाद मिलेगा। आज आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा को लेकर आज बहुत अच्छा दिन आपके लिए है। शिक्षा के क्षेत्र में पूर्ण सफलता मिलेगी। क्या करें? भूमि, भवन, वाहन संबंधी कोई कार्य संपन्न करना चाहते हैं तो जरूर करें, लेकिन बुजुर्गों की सलाह ले लें। क्या ना करें, धन और समय का अपव्यय नहीं करें। क्या उपाय करें? धनराशि वालों, आज अपने पूजा स्थान में चंदन की धूप जलाइए, बड़ा शुभ रहेगा। और किसी मंदिर में भी चंदन का दान देना बड़ा लाभ है, चंदन की धूप का दान देना। हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, गोचर मध्यम है, कार्य स्थिति सामान्य है, लेकिन आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। कार्यस्थल पर उच्च अधिकारी और साथियों का पूरा साथ मिलेगा। राजनीति के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। प्रशासनिक अफसरों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा, सामाजिक कार्य करने का अवसर मिल, मिलेगा और सामाजिक सुयश में बढ़ोतरी होगी। आज आप अपने विचार व्यक्त करने का अवसर भी आपको मिलेगा, अपनी बात रख पाएंगे। धन मिलेगा, संत सानिध्य का अवसर मिलेगा, सदविचारों की वजह से आपकी प्रशंसा भी होगी, परंतु बुजुर्गों की सलाह अनदेखा नहीं करें। आप विद्यार्थी हैं तो गोचर इस बात का संकेत है कि आज परिवार की बात मानेंगे तो सफलता ही सफलता। क्या करें? कोई भी कार्य करें मित्र, लेकिन पारिवारिक रजामंदी से करें। क्या ना करें? अपनों से बैर भाव नहीं करें। क्या उपाय करें? मकर राशि वालों, आज के दिन श्रद्धानुसार देसी चने अपने हाथ से गाय को खिलाएगा, सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, अष्टम भाव में आज चंद्रमा गोचर कर रहा है। अष्टम भाव का चंद्रमा सावधानी का संकेत दे रहा है। समय थोड़ा सा प्रतिकूल है। गोचर इस बात का संकेत दे रहा है, कोई भी बात करे, कोई भी निर्णय ले, उचित और अनुचित का विचार करना बहुत जरूरी है। कोई भी कार्य करे लेकिन सलाह लेकर करें, जल्दबाजी में नहीं करें। संयम और धैर्य का परिचय दें और सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं करें, क्योंकि आज सरकारी कार्य में रुकावट है। उच्च अधिकारी आपको परेशान कर सकते हैं, अनबन हो सकती, धन की चिंता भी है और विशेषकर दुर्घटना का योग भी है, इसलिए नशा करके वाहन नहीं चलाएं तो अच्छा रहेगा। क्या करें? सामंजस्य बहुत जरूरी है परिवार के साथ। क्या ना करें? आज पिता की आज्ञा का अवहेलना नहीं करें। क्या उपाय करें? कुंभ राशि वालों, श्रद्धानुसार चने की देसी चना किसी विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों, समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, गोचर आज अनुकूल है।
ग्रहों का जो संचरण है आज के दिन वो अनुकूल और कार्य क्षेत्र में सफलता का पूर्ण संकेत दे रहे हैं। शुभ फलों की प्राप्ति होगी, स्थायी सुख संपत्ति की वृद्धि होगी और चल और अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा। किसी उत्सव का मौका मिलेगा जाने का। नए पुराने मित्रों से मिलन के प्रबल योग, जीवन साथी का पूर्ण साथ और जीवन साथी के साथ आमोद और प्रमोद में समय व्यतीत, साझेदारी कार्य में सफलता मिलेगी, नौकरी में अनुकूलता मिलेगी और आपका वर्चस्व भी ठीक रहेगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता का प्रबल संकेत दे रहा है, लाभ मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी आपको। क्या करें? पारिवारिक और सामाजिक व्यवस्था में थोड़ा सा सहयोग करिएगा। क्या ना करें? किसी को उधार धन नहीं दें। क्या उपाय करें? मीन राशि वालों, आज किसी भी मंदिर में श्रद्धानुसार केसर जरूर दान में दें। नमन। और बात करते हैं आज के सुंदर प्रयोग की, उपाय की। लोगों ने कहा कि daati maharaj हम बहुत प्रयास करते हैं लेकिन हमारे कार्यों में सफलता हमें नहीं मिल रही, हम क्या करें? देखो भाई, ये उपाय लगातार 21 बुधवार करना है। प्रत्येक बुधवार को नित्य कर्म से निर्दोष स्नान उपरांत राहुकाल के दौरान ध्यान रखिएगा, बुधवार का राहुकाल ध्यान रखिएगा। राहुकाल के दौरान श्रद्धानुसार साबुत मूंग हरे कपड़े में बांधकर किसी विधवा को दे दीजिए या फिर किन्नर को दान दे दीजिए। अब आप देखिए दी विधवा और किन्नर नहीं हो, माँ भगवती के मंदिर में रखा है। 21 बुधवार करके देखिएगा, कार्य में सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। नमन। और बात करते हैं नुस्खों की। यदि पाइल्स है, बवासीर, फिशर है, भगंदर है, तो एक कप मूली का रस खाना कहने खाने के बाद आप लेके देखिए, पी के कुछ दिन। ये उपाय सुबह या दोपहर करें, शाम को नहीं करें, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इसको आप करके देखिएगा, एक कप मूली का रस, जिन्हें फिशर की प्रॉब्लम है, जिन्हें पाइल्स की प्रॉब्लम है या जिन्हें भगंदर है, ये सुबह और दोपहर में एक कप मूली का रस खाना खाने के बाद पी के देखिएगा। और यदि आपको बार बार पेशाब आ रहा है तो तिल होते हैं ना, तिल, उसमें गुड़ गुड़ से बना हुआ लड्डू, तिल के सफेद तिल घर में बना दीजिएगा, अच्छा रहता है। एक लड्डू सुबह सुबह जरूर खाइएगा, एक शाम को खाइएगा, इसमें भी इससे लाभ मिले। छोटे छोटे नुस्खे हैं, छोटे छोटे उपाय है। पुनः मेरा निवेदन, मेरा अनुभव है, मेरा लादने का स्वभाव नहीं होता है। सेकंड ओपिनियन का अधिकार मैंने हमेशा आपको दिया, कोई विवाद नहीं और कोई तर्क नहीं। हाँ, कोई भूल हो गई हो तो क्षमा प्रार्थी हूँ। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। प्रभु के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित-, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौमाता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौमाता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौमाता भूखी नहीं रहे, मेरी गौमाता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौमाता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में daati maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा पे ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं, मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, daati maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।